Class 10th के एक्सरसाइज 1 में हमारे कुछ क्वेश्चंस आते हैं जिसमें हमें LCM और HCF फाइंड करना है। तो वही देखेंगे हम इसमें किस तरह से LCM और HCF को फाइंड किया जाता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं LCM होता क्या है। LCM होता है लेस्ट कॉमन मल्टीपल, मतलब ऐसी छोटी से छोटी संख्या जो हमारे नंबर्स के टेबल में आए, छोटे से छोटा नंबर जो दोनों के टेबल में आए, या तीन का निकालना है तो तीनों के टेबल में आए। HCF होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अगर हमें दो किन्हीं भी नंबर्स का, जिन नंबर्स का हमें HCF निकालना होता है, जिन नंबर्स का HCF या LCM निकालना होता है, उसके फैक्टर्स, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स, मतलब जो दोनों, दोनों का एक ही फैक्टर होगा, बड़े से बड़ा फैक्टर, ठीक है, वो होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो देख लेते हैं HCF और LCM कैसे निकाला जाता है। सपोज कर लेते हैं, एग्जांपल ले लेते हैं, हमें निकालना है 24 और 36 का LCM और HCF, दोनों चीजें निकालनी है, ठीक है। तो हम सबसे पहले करेंगे इनके प्राइम फैक्टर्स। प्राइम फैक्टर्स की वीडियो में पहले भी बना चुका हूँ, प्राइम फैक्टराइजेशन किस तरह से किया जाता है। कोई भी कंपोजिट नंबर होता है उसको हम प्राइम नंबर्स के प्रोडक्ट की फॉर्म में लिखते हैं, जो आप थ्योरम में पढ़ चुके हैं, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं। तो 24 के फैक्टर्स क्या होंगे, टू मल्टीप्लाई में टू मल्टीप्लाई में टू मल्टीप्लाई में थ्री, और 36 के प्राइम फैक्टर होंगे टू मल्टीप्लाई में टू मल्टीप्लाई में टू मल्टी सॉरी थ्री मल्टीप्लाई में थ्री। इसको हम दूसरी फॉर्म में लिख लेते हैं, किस तरह से लिख सकते हैं यहाँ, टू मल्टीप्लाई में टू मल्टीप्लाई में टू, तो इसको लिख सकता हूँ मैं टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई में थ्री, और इसी तरह से मैं इसको लिख सकता हूँ टू का स्क्वायर और यहाँ पर मल्टीप्लाई में थ्री का स्क्वायर, टू स्क्वायर मल्टीप्लाई में थ्री स्क्वायर। अब हमें LCM निकालना है, ठीक है, तो LCM, LCM of 24 और 36, इसी तरह से हमें निकालना है HCF, highest common factor of 24 और 36। तो LCM में हमें क्या करना है, हाईएस्ट, हमें देखना है कि इन दोनों के फैक्टर्स क्या क्या हैं। 2 इसका फैक्टर हो रहा है और 3 इसका फैक्टर हो रहा है, यहाँ पर भी 2 और 3, और कोई फैक्टर नहीं है, 2 और 3 के अलावा कोई फैक्टर नहीं है। तो LCM निकालते समय देखना है सबसे, अगर 2 है तो उसकी हाईएस्ट पावर कहाँ पर है, मतलब यहाँ पर 2 की पावर 3 है, क्या इससे भी कहीं, इससे भी 2 की पावर 3 और इससे भी ज्यादा कहीं पर है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर। तो हाईएस्ट पावर लेनी है हमें, ठीक है, 2 की पावर 3 हाईएस्ट है इन दोनों में, तो ये लिखेंगे हम 2 की पावर 3, और अब देखेंगे 3, 3 भी इसका फैक्टर है, तो 3 की पावर यहाँ पर 1 है, यहाँ पर 2 है, तो हाईएस्ट पावर लेनी है हमें, इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई के फॉर्म में लिखते चलेंगे, 3 की पावर 2, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, 2 की पावर 3 होती है 8 और 3 की पावर 2 होती है 9, तो 8 और 9 जो होगा इनका, 8 और 9 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 56, सॉरी 72 हो जाएगा, ये तो 72।
ठीक है, तो 72 जो होगा इनका LCM होगा। ठीक है, अब बात करते हैं HCF की। यहाँ पर नीचे लिखूंगा मैं HCF के बारे में। HCF क्या होता है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब यहीं पर दिख रहा है आपको कॉमन चीजें। कॉमन क्या होगा इसमें, कॉमन देख लेते हैं, मतलब इसमें 2 आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, ठीक है, तो 2 हो गया, HCF 2 हो गया। दोबारा से देख लेते हैं, इसमें फिर से 2 आ रहा है, इसमें भी फिर से 2 आ रहा है, तो फिर से 2, मतलब जो कॉमन चीजें होंगी ना वो इकट्ठी कर लेनी है हमें। यहाँ पर 2 दिख रहा है आपको, यहाँ पर भी दोनों में 2 आ रहा है, उसके बाद 3 भी आ रहा है, ठीक है, और कोई चीज तो कॉमन है नहीं, तो जो जो भी चीज कॉमन है 2, एक, मतलब जो भी कॉमन चीजें हैं वो ले लेनी है। 2 ले लेना है, फिर से 2 और 3, तो 2 ले लिया हमने, फिर से 2 ले लिया और फिर से 3, तो ये हो जाएगा हमारा टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, HCF हो जाएगा 12। अब देखते हैं LCM, least common multiple. Least common multiple क्या होगा कि 24 और 36 दोनों के टेबल में आए ऐसा नंबर होगा हमारा, ठीक है। 72 जो होता है वो 24 के टेबल में भी आता है और 36 के टेबल में भी आता है, ठीक है। छोटे से छोटा नंबर है ये दोनों के टेबल में जो आता है। और HCF क्या होगा? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ये हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा, मतलब ये जो दो नंबर्स हैं हमारे, ये किसी ऐसे टेबल, किसी एक के ही टेबल में आए, बड़ी से बड़ा ऐसा कोई नंबर जिस, जिसके टेबल में ये दोनों चीजें आती हैं। जैसे यहाँ पर दे रखा है 12, हमारा आया था HCF 12, तो 12 के टेबल में 24 भी आता है और 36 भी आता है। 12 से छोट, सॉरी, 12 से बड़ा ऐसा कोई टेबल नहीं होगा जिसमें के टेबल में ये दोनों नंबर्स हमारे आएंगे, ठीक है। अगर हमें 3 नंबर दे रखे हैं तो किस तरह से निकालेंगे हम, बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट रखना है हमें, कॉमन चीजें निकाल लेंगे तो HCF और हाईएस्ट पावर लेते हुए चलेंगे तो LCM हो जाएगा, ठीक है। अब इसे वेरीफाई कैसे करेंगे, ठीक है। अगर हमें फर्स्ट नंबर दे रखा है, सेकंड नंबर दे रखा है और HCF दे रखा है, तो हम LCM कैसे निकालेंगे, या फिर हमें HCF दे रखा है, LCM दे रखा है, हमें HCF और LCM दे रखा है, सेकंड नंबर दे रखा है, तो फर्स्ट नंबर कैसे फाइंड आउट करेंगे ये देखते हैं हम नेक्स्ट पेज पर, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज पर चलते हैं, सेकंड पेज पर पहुंच चुके हैं हम। सेकंड पेज पर हम एक आइडेंटिटी देखेंगे जो हमारी LCM और HCF को कोरिलेट करती है। जैसे अगर हमें कोई नंबर्स दे रखे हैं, मतलब जो हमारा दो नंबर्स होते हैं, अगर दो नंबर है तो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, दो नंबर्स का मल्टीपल किसके इक्वल होता है, LCM मल्टीप्लाई में HCF के इक्वल हमेशा ये रहेगा, ठीक है। ये आइडेंटिटी आपकी बुक में भी गिवन है। कोई भी दो नंबर का अगर हमें LCM और HCF निकालना है तो उनका LCM और HCF का मल्टीपल और जिन दो नंबर्स का हम LCM और HCF निकाल रहे हैं उनका मल्टीपल हमेशा इक्वल होता है। तो इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे हमारा पीछे वाला जो हमने एग्जाम्पल लिया था फर्स्ट पेज पे, उसी का एग्जाम्पल ले रहे हैं, ठीक है। The HCF of 24 and 36 is 12। HCF ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स का ट्वेल्व निकला था हमारा, तो हमें निकालना है LCM. तो हमें इनकी प्राइम फैक्टराइजेशन वगैरह कुछ नहीं करना है, इसमें हमें सिर्फ फॉर्मूले में वैल्यू लिख देनी है। क्या करना है हमें, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। तो फर्स्ट नंबर है ट्वेंटी फोर और सेकंड नंबर थर्टी सिक्स, इनका प्रोडक्ट तो ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई में थर्टी सिक्स इक्वल्स टू किसके इक्वल होता है ये, LCM मल्टीप्लाई में HCF, तो LCM मल्टीप्लाई में HCF, HCF है हमारा ट्वेल्व, तो ये ट्वेल्व, इसको हम दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा ट्वेल्व डिवाइड में, तो LCM equals to twenty four multiply में थर्टी सिक्स अपॉन में ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स टू ज़ा सेवेंटी टू, तो LCM कितना आ गया हमारा सेवेंटी टू। ठीक है, बिल्कुल हमारा पीछे जो आंसर आ रहा है ये सेवेंटी टू ही आ रहा था LCM का, ठीक है, फर्स्ट पेज पर। तो इस तरह से आपको करना है, या फिर हम इसको कैसे लिख सकते हैं, फर्स्ट, फर्स्ट नंबर मल्टीप्लाई में second number equals to LCM multiply में HCF. मतलब हमारा जो ये फॉर्मूला आइडेंटिटी है इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, फर्स्ट मल्टीप्लाई में second number, first number multiply में second number equal LC multiply में HCF. आपको अगर तीन, तीन चीज, कोई भी तीन चीज दे रखी है, इनमें से first second, first number second number LCM और HCF में से कोई भी तीन चीजें दे रखी हैं और आपको एक, अ, पूछा गया है कोई भी, तो आपको इस आइडेंटिटी का यूज करते हुए ही उस क्वेश्चन को करना है। ठीक है, नहीं तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा दूसरे टाइप, टाइप से करने में, क्योंकि जैसा एग्जाम्पल लिया है इतने आसान क्वेश्चन आएंगे नहीं। ठीक है।